Pichle Video में maine aapko bataya tha कि wazirx पे पैसे कैसे deposit करने हैं, पर उसमें एक प्रॉब्लम थी। मैंने उसमें आपको P2p method के बारे में बताया था, जहां पर एक पर्सन अपने यूएसडीटी को बेच रहा होता है और दूसरा पर्सन उस यूएसडीटी को खरीद रहा होता है। तो इसमें फ़ायदा ये था कि आप यूपीआई के थ्रू ले सकते थे, बट प्रॉब्लम थोड़ी ज़्यादा थी। मैंने आप लोगों के कई सारे कमेंट पढ़े। प्रॉब्लम ये थी कि अगर यूएसडीटी एट्टी सिक्स रुपीज़ पे चल रहा है तो कई बार आपको नाइन्टी रुपीज़ पे ख़रीदने को मिलता था, यानी महंगा मिलता था। तीन से चार रुपये आपको पर यूएसडीटी एक्स्ट्रा देना पड़ता था। पहली प्रॉब्लम। दूसरी प्रॉब्लम ये थी कि आप जब बाई करना चाहते हो तुरंत आपको ऑर्डर्स नहीं मिलते थे, यानी कि आपने यूएसडीटी बाई ऑर्डर लगा करके छोड़ दिया है, एक घंटे, दो घंटे, चार घंटे बाद wazirx की तरफ से नोटिफिकेशन आता था, तब आप उसको पे करके यूएसडीटी को ले पाते थे, यानी कि टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता था और दूसरी चीज़ की महंगा मिलता था। तो इस Video में हम P2P के बारे में बात नहीं करेंगे, हम दूसरे मेथड के बारे में बात करेंगे जहां पर हम डायरेक्टली अपने बैंक के ऐप से पैसे को deposit करेंगे और सीधे wazirx में हमें पैसे मिल जाएंगे। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि इस पूरे मेथड में आप यूपीआई का यूज़ नहीं कर सकते हो, आपको अपने बैंक के ऐप का यूज़ करना पड़ेगा। मैं आपको दिखाने के लिए अपना बैंक एक्सिस बैंक का यूज़ कर रहा हूँ। आपके पास एचडीएफसी बैंक होगा, एसबीआई बैंक होगा, यानी योनो एसबीआई होगा, या फिर कोई और बैंक का भी ऐप हो सकता है। तो उस केस में आपको सर्च बॉक्स में मनी ट्रांसफ़र लिख करके सर्च करना पड़ेगा या फिर सेंड मनी लिख करके सर्च करना पड़ेगा, तब जाकर के आप उस फीचर तक पहुंच पाओगे। अब देखो, ये है मेरा wazirx का ऐप। अगर आपने अभी तक wazirx में account नहीं बनाया है तो आप मेरा वीडियो जाकर के देख लेना कि wazirx में account कैसे बनाते हैं और अपना एक account बना लेना। आज की डेट में अगर आप देखो तो कई सारे crypto हैं जो पंद्रह से बीस परसेंट तक अप गए हैं। आप देख सकते हो ग्रीन सिग्नल का मतलब ये कि ये सारे crypto अभी अपने बुल रन पर हैं। तो ऐसे ही आप crypto में खरीद करके फिर उसके बाद जब महंगा हो जाए तो बेच करके पैसे निकाल सकते हो। अब बात करते हैं deposit kaise करना है। फंड सेक्शन में आ जाइए। फंड सेक्शन में आप देख रहे हो INR में ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट है, यानी कि अभी मेरे wazirx wallet में पैसे नहीं है। Deposit करने के लिए हम INR पे क्लिक करेंगे और फिर उसके बाद नीचे deposit का ऑप्शन है, deposit पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं, instant bank transfer, standard deposit और wazirx P2P। तो पिछले Video में हमने P2P के बारे में बात किया था, इस बार हम इंस्टेंट बैंक ट्रांसफर के बारे में बात करेंगे, जिसमें कोई फीस नहीं है। मिनिमम आप सौ रुपये ऐड कर सकते हो, सौ रुपये आप मिनिमम ऐड कर सकते हो, ठीक है। अब इस पर क्लिक करना है और देखो शो बैंक डिटेल, ये क्या कर रहा है कि इसने हमें एक बैंक डिटेल दी, ठीक है। हमें क्या करना है, अपने बैंक के ऐप में जाना है और यही सारी डिटेल्स को एज अ बेनिफिशियरी ऐड करना है। जैसे मैं अपने बैंक में आ गया हूँ, बैंक के ऐप में। अगर आपका एक्सिस बैंक होगा तो आप इस यूआई को अच्छे से पहचानते होगे। फिर उसके बाद इसमें सर्च बॉक्स पे क्लिक करना है और सर्च करना है ट्रांसफर मनी या मनी सेंड, और आप सेंड मनी के ऑप्शन पे आ जाओगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखो ऐड पे का ऑप्शन मिल रहा है, इस ऐड पे पे क्लिक कर देना है और ऐड पे में एक्सिस बैंक पे या अदर बैंक पे, तो हमें क्लिक करना है अदर बैंक में। आपका जो भी बैंक हो उसमें आपको यही सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद आपको पूरा एक ऑप्शन मिल जाएगा। अब wazirx में हमें जो भी डिटेल्स मिली हैं, जो भी पूरा एक name, account number, IFSC मिला है, वो सब कुछ यहाँ पर भर देना है। सिंपली कॉपी और पेस्ट करके सारी डिटेल्स को भर करके आपको नीचे कंफर्म पे क्लिक कर देना है और उसके बाद कंफर्म कर देना है, पेमेंट हो जाएगी। जैसा आप देख सकते हो मैंने सौ रुपये ऐड किए, आपको दिखाने के लिए ऐड किए, और ये विद इन आधे घंटे हमारे wazirx के ऐप में हमें रिसीव हो जाएगा। जैसे आप यहाँ देख सकते हो मुझे सौ रुपये जो मैंने अपने बैंक से ट्रांसफ़र किए ये यहाँ पर मुझे मिल गए हैं। अब एक चीज़ ध्यान देने वाली है कि आपको उसी बैंक से ऐड करने हैं पैसे जो आपने wazirx में रजिस्टर किया हुआ है। अगर आप किसी और बैंक से ट्रांसफ़र करते हो तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दो से तीन घंटे वो पैसे आपको वापस मिल जाएंगे। कभी-कभी पाँच से एक हफ्ते भी लग सकते हैं, पाँच दिन से एक हफ्ते भी, पर वो पैसे आपको वापस मिल जाएंगे। अगर आपको ऐड करने ही हैं तो ध्यान देना कि रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट से ही ऐड करो, अपना एक पे ही रजिस्टर करके फिर उसके बाद ऐड कर लो, एक रुपया चार्ज नहीं लगेगा। अच्छा, अब इसका फ़ायदा जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप USDT बाई करोगे P2P के थ्रू तो आपको महंगा मिलेगा। अभी छियासी रुपये USDT चल रहा है, आपको नाइन्टी नाइन्टी वन का मिलेगा। और वही काम आप यहाँ पर भी कर सकते हो कि आप डायरेक्ट पैसे को ऐड करो, USDT को बाई करो 86 पे और P2P पे जा करके नाइन्टी नाइन्टी वन पे बेच भी सकते हो। तो ये भी एक तरीका हो सकता है आपके पैसे निकालने का। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो से जानकारी काम की मिली होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना। अभी भी कुछ सवाल रह गए तो नीचे कमेंट कर देना, मैं उसको अगले किसी वीडियो में आपको बता दूंगा।